Gyan Mantra Home Remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कृष्ण जन्माष्टमी वाले दिन भूल कर भी आप लोगों को क्या-क्या कार्य नहीं करने चाहिए, जिससे कि आप लोगों को दिक्कतें और परेशानियों का सामना नहीं करना पड़े। तो अब की बार कृष्ण जन्माष्टमी 24 अगस्त 2019 को मनाई जाएगी। भगवान विष्णु के आठवें अवतार भगवान श्री कृष्ण का जन्म भारत सहित दुनिया भर में बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। इस बार कृष्ण जन्माष्टमी पर ठीक वैसा ही संयोग बन रहा है जैसा द्वापर युग में बना था। इस संयोग को कृष्ण जयंती योग के नाम से भी जाना जाता है। ऐसा संयोग कई वर्षों के बाद बनता है और इसका आध्यात्मिक जगत में बड़ा महत्व है। ऐसे में जन्माष्टमी के अवसर पर श्री कृष्ण की पूजा और व्रत रखने का बहुत अच्छा और शुभ मुहूर्त माना जाता है। लेकिन जन्माष्टमी के दौरान आप भूल कर भी ये काम ना करें, वरना आपको भारी मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। अगर आपके घर में कान्हा की पुरानी मूर्तियां हैं तो जन्माष्टमी के दिन उनकी भी पूजा करें और उन्हें भी माखन मिश्री का भोग लगाएं। कई बार हम घर में नई मूर्तियों को ले आते हैं और पुरानी मूर्तियों को भूलकर केवल नई मूर्तियों की ही पूजा में लग जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। नई मूर्ति के साथ पुरानी मूर्तियों का भी पूजन करना चाहिए। अथवा ज़्यादा मूर्तियां हो गई हैं तो जो ज़्यादा मूर्तियां हैं वह आप किसी मंदिर या पीपल के पेड़ के नीचे रख के आ सकते हैं और नई मूर्तियों का पूजन कर सकते हैं। जन्माष्टमी पूजा के दौरान भगवान के भोग में तुलसी का पत्ता ज़रूर होना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार बिना तुलसी के भगवान प्रसाद स्वीकार नहीं करते हैं। इस दिन घर में मांस, मदिरा, मछली ना लाएं और सेवन भी ना करें। जन्माष्टमी के दिन सात्विक भोजन करें और व्रत रखें। जन्माष्टमी के व्रत को व्रतराज भी कहा गया है। इस दिन किसी भी प्रकार का वाद विवाद करने से बचना चाहिए। इससे देवी लक्ष्मी प्रसन्न रहती हैं, क्योंकि देवी लक्ष्मी ने द्वापर युग में श्री कृष्ण की पत्नी रुक्मणी के रूप में जन्म लिया था, इसीलिए इस दिन उन्हें प्रसाद कराना भी अनिवार्य है। इस दिन आध्यात्मिक ध्यान देना चाहिए। शास्त्रों के अनुसार जन्माष्टमी हो या शिवरात्रि या नवरात्रों के दौरान संयम का पालन करना चाहिए। श्री कृष्ण जन्माष्टमी साल में एक बार आने वाला त्यौहार है। इस दिन को सोने में या किसी और काम में व्यर्थ ना करें। इस दिन सुबह जल्दी उठकर निवृत्त होकर स्नान आदि करने के बाद ध्यान कर श्री कृष्ण की पूजा करें। इस दिन गीता, विष्णु पुराण आदि का आप पाठ कर सकते हैं, जो कि बहुत शुभ फलदायी रहेगा। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra Home Remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।